ओम शांति। आज 14 दिसंबर 2021 है। कर्मातीत बनना ये बहुत ऊंची स्थिति है। ऊंचे बाप, ऊंचा सबसे उत्तम शिक्षक और सतगुरु आकर के हमें ऐसी शिक्षा देते हैं जिससे हम उस ऊंचाई को प्राप्त कर सकें। लेकिन जैसे बाबा हमें शिक्षा के साथ साथ सावधानी भी देते हैं कि जितनी ऊंची मंजिल पे जा रहे हैं, अगर उतनी ऊंचाई से गिरेंगे तो हड्डगुड टूट जाती है। तो इसके लिए ऐसी उत्तम स्थिति को बनाए रखना और वहाँ तक असलियत में एंड तक पहुँच पाना, इसके लिए आइए जानते हैं आज के बाबा के Avyakt Ishare. पुरानी दुनिया में, पुराने अंतिम शरीर में किसी भी प्रकार की व्याधि अपनी श्रेष्ठ स्थिति को हलचल में ना लाए। स्वचिंतन, ज्ञान चिंतन, शुभ चिंतक बनने का चिंतन ही चले, तब कहेंगे कर्मातीत स्थिति। कर्मातीत अर्थात कर्म और कर्म से जुड़ी हुई हर बातों से न्यारा अतीत। जो न्यारा है उसे कोई भी चीज़ हलचल में नहीं ला सकती। जब तक हमारा कहीं ना कहीं कोई ना कोई कनेक्शन है, कहीं ना कहीं लगाव है, तब तक ही हम हलचल में आ सकते हैं। आज जो बाबा ने हमें रूप बताया है, कर्मातीत स्थिति से नीचे आने का जो माया रूप रचती है, वो है शरीर की व्याधि का। ये शरीर की व्याधि हम आत्माओं के समक्ष, यूँ तो सारी दुनिया के लिए, लेकिन ब्राह्मणों के समक्ष खास तौर से कई अलग-अलग रूप से आती है। शरीर का पुरुषार्थ में सहयोगी ना बन पाना, सेवा में कहीं ना कहीं कोई ना कोई व्याधि शारीरिक रूप से आ जाना, क्योंकि यही हमारे कर्म भोग को चुकतू करने का एक साधन भी है। ये अगर आत्मा देही अभिमानी नहीं है तो उसको अपनी कर्मातीत स्थिति से नीचे ले आता है, या यूँ कहें वहाँ तक पहुँचने ही नहीं देता। इसलिए बाबा ने कहा, अपनी स्मृति को देह से न्यारा बनाने के लिए अपनी स्मृति कैसी बनानी है, तीन शब्द आज बाबा ने कहे। स्वचिंतक, हमेशा इस समय मेरा क्या कर्तव्य है, मेरा क्या स्वरूप है, मेरा साथी कौन है, इस चिंतन में ही रहना, यह है स्व के प्रति चिंतन।
जो भी कर्म हम कर रहे हैं उसका आदि मध्य अंत ज्ञान के मार्ग पर हो। यह है ज्ञान चिंतन। कोई भी संकल्प किया, क्या ज्ञान के अनुसार ये राइट है, तो ही उस संकल्प को हम आगे बढ़ाएं। और अन्य आत्माओं के प्रति शुभ चिंतक। तो जब हमारा मन हमेशा स्वचिंतन, ज्ञान चिंतन और शुभ चिंतन में बिजी रहेगा तो नेचुरल ही हम देह से न्यारे होते जाएंगे और फिर देह का हिसाब किताब हमारा हिसाब किताब नहीं बनेगा। हम उस भी हिसाब किताब को चुकतू करते हुए भी उससे न्यारे रहेंगे। यही है कर्मातीत स्थिति, ऊंची स्थिति तक पहुंचने का और उसको बनाए रखने का आज का बाबा का सहज इशारा। ओम शांति।